गट्टे बनाने के लिए सबसे पहले उसका मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले खड़े मसाले को हम लोग कूट लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून सौंफ लिया है। सेम टेबल स्पून से मैंने हाफ़ टेबल स्पून अजवाइन ली है और एक टेबल स्पून मैंने जीरा लिया है। ये सब पेट को ठंडा रखता है और प्लस बेसन को पचाने में मदद भी करती है। उसके बाद अच्छे तरीके से इसे कूट लेंगे और ये हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अगर आपके पास खड़ा धनिया है तो आप वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ धनिया पाउडर डाल देंगे अगर खड़ी धनिया नहीं है। देन उसके बाद अब हम लोग एक परात या प्लेट लेंगे, उसमें एक कटोरी बेसन लेंगे। इसमें मिलाने में बहुत ही अच्छा होता है, अगर बड़ी थाली है आपके पास तो वही लें। उसके बाद मैंने इसमें दो टेबल स्पून जो अभी मसाला हमने कूटा था ना वो डाल देंगे, फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे अपने स्वाद अनुसार नमक। फिर हम लोग इसमें डालेंगे अपने मसाले, जिसमें मैंने एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी नहीं होती है, अगर आपकी तीखी वाली है तो आप हाफ़ टेबल स्पून डालें। फिर एक टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर डाला है, अगर आप खड़ी धनिया यूज़ नहीं कर रहे। एक टेबल स्पून हम लोग ऑयल डालेंगे और उसके बाद गट्टे को सॉफ्ट करने के लिए हम लोग यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून घी डालेंगे। जी हाँ, घी से गट्टे बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, आपके कड़े नहीं होंगे और कोई भी सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद हम लोग इसमें दो से तीन टेबल स्पून हम लोग दही डाल देंगे। दही डालने के बाद हम लोग मसालों को, बेसन को, दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें पानी नहीं डालेंगे, सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें देखेंगे कि कितनी पानी की और ज़रूरत है। तो यहाँ पे मुझे बस एक से दो टेबल स्पून पानी की ज़रूरत है, तो उतना डालकर वापस से हम सबको अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सबको अच्छे से मिला लिया है। यहाँ पे आपका ये अभी थोड़ा सा चिपचिपा होगा। फिर बेसन को एक साथ करके हम लोग अच्छे से हाथ को धो लेंगे। उसके बाद हम लोग कम से कम इसमें दो या तीन टेबल स्पून घी ऊपर से डाल देंगे। घी नहीं आप यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल या कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जिससे जो है वो चिपके ना। और उसके बाद मैंने यहाँ पे हाथों में भी घी लगा लिया है और अब इसे हम लोग अच्छे तरीके से गूँथेंगे, जैसे हम लोग आटे को नीड करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से नीड करना है। यहाँ पे अब आपके जो ये बेसन है वो चिपकेंगे नहीं हाथों में और ना ही प्लेट में। आप चाहे तो क्या करें, दूसरे प्लेट ले लें, क्योंकि इसमें ऑलरेडी बेसन वगैरह है तो चिपकने के चांसेस हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि एक अलग से प्लेट लिया है और इसमें हल्का, ज़्यादा नहीं, मैंने हल्का घी से ग्रीस कर लिया है। हल्का घी से ग्रीस करने से क्या होगा कि इसमें भी आपके जो बेसन है वो चिपकेंगे नहीं। तो अब हम लोग अच्छे से नीड कर लेंगे। देखिए यहाँ पे जैसे आटे को कैसे हम लोग गूँथते हैं उसी तरीके से गूँथ लेंगे। अब हमारा ये बेसन रेडी हो चुका है। इसे मैंने दो मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया, ज़्यादा रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम लोग इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। यहाँ पे दो ऑलरेडी मैंने पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है और दो पार्ट में यहाँ पे देखिए, क्योंकि हमें छोटे-छोटे ज़्यादा बड़े नहीं बनाने हैं तो इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या किया कि दो पार्ट में वापस से डिवाइड कर लिया है और अब इस तरीके से रोल करके हम लोग ऐसा शेप दे देंगे।
इसको अलग प्लेट में रख देंगे। बहुत ही सॉफ्ट बनने वाले हैं आपके ये गट्टे। तो इसी तरीके से चारों को हम लोग रोल कर देंगे इस तरीके से और अलग प्लेट में रख लेंगे। मीनवाइल मैंने ऑलरेडी पानी को बॉईल होने के लिए रख दिया था।
यहाँ
पे देखिए हमारी पानी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। बिल्कुल हाई टेम्परेचर पे बॉईल करना है इसे और जब बॉईल होते रहे उसी समय हम अपने गट्टे को डालेंगे। अगर आप मीडियम या लो फ्लेम पे पानी को उबाल रहे हैं तो क्या होगा, गट्टे जो है उसके बाद आप गट्टे डाल रहे हैं तो गट्टे हार्ड हो जाएँगे। इसीलिए यहाँ पे हम हाई फ्लेम पे डालेंगे और करीबन इसे दो से तीन मिनट हम लोग अच्छे से बॉईल कर लेंगे हाई फ्लेम पे। उसके बाद आप मीडियम कर दीजिए दो तीन मिनट, फिर हम लोग हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे। यहाँ पे कैसे पता चलेगा हमारा गट्टा रेडी हुआ है कि नहीं? जब ये ऊपर आने लगे तो it means आपका ये रेडी हो चुका है। ऐसे तो सात से दस मिनट लगते हैं, आप सात से दस मिनट इसे आराम से मीडियम टू हाई फ्लेम पे, पहले हाई फिर दो से तीन मिनट मीडियम, फिर हाई फ्लेम पे आप इसे बॉईल कर लें। तो ये हमारा रेडी हो चुका है। अब हम लोग गैस को ऑफ़ कर देंगे और चारों को हम लोग अच्छे से निकाल लेंगे। निकालने के बाद हम लोग इसे ठंडा कर लेंगे, थोड़ा ज़्यादा नहीं, पाँच से दस मिनट में ठंडा हो जाता है। उसके बाद हम लोग इसे कट कर लेंगे। देखिए कितने आसान तरीके से कट हो रही है, कोई भी एक्स्ट्रा फोर्स नहीं लगाना पड़ रहा है, इतनी सॉफ्ट है ये और प्लस ये टूटी भी नहीं, ना निकालने में टूटी ना बॉईल होने में टूटी, तो इसका भी टेंशन नहीं है। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट है ये। आसान तरीके से टूट रही है, इसका मतलब इसने अच्छे तरीके से सेप पकड़ लिया अपना। अब मैं इसे थोड़ा फ्राई कर रही हूँ। फ्राई करने से इसका टेस्ट जो होता है और इन्हेंस होता है। आप डायरेक्ट भी बना सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। अगर आपको तेल में फ्राई नहीं करना है तो आप घी में भी फ्राई कर सकते हैं वैसे इसे, बट अगर आपको फ्राई ही नहीं करना है तो आप एज इट इज़ इसे ग्रेवी में डाल दीजिए, मैं आगे आपको बताऊँगी। बट यहाँ पर मैं टेस्ट को और थोड़ा इन्हेंस करने के लिए थोड़ा सा इसे फ्राई कर रही हूँ। तो पैन में मैंने तेल डालकर हाई फ्लेम पे आप इसे फ्राई कर लें, क्योंकि ऑलरेडी ये पका हुआ है। बस हमें इसे हल्का सुनहरा टेस्ट, मतलब जो फ्राई वाला टेस्ट होता है ना, वो लाना है। इसे ज़्यादा पलटा पलटी नहीं करेंगे, एक बार डालेंगे उसके बाद पलट देंगे और उसके बाद हम लोग इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये हमारे गट्टे फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं। अब हम लोग चलते हैं अपने ग्रेवी के तरफ। उसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई को ऑलरेडी गर्म कर लिया है। अब हम लोग इसमें तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद हम लोग एक टेबल स्पून जीरा डाल देंगे, इसको तड़कने देंगे। फिर हम लोग इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पे प्याज को बारीक कट करना है। बारीक कट करने से प्याज जो होता है वो बहुत ही जल्दी घुल जाता है। आपकी ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो ठीक होती है और प्लस आपको ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता है प्याज को। अगर आपको चटपटी सी अच्छी सी ग्रेवी वाली सब्ज़ी खानी है ना, प्याज को बारीक कट करके करें, बट प्याज को कभी भी पीसे ना। ग्रेवी के लिए बटर पनीर ये बना रहे तो पीसे, बट इस तरीके की ग्रेवी बना रहे थोड़ी तीखी वाली, कभी भी प्याज को पीसे नहीं, उससे फ्लेवर बहुत ही कम हो जाता है। इसीलिए हमेशा याद रखें इस तरीके की ग्रेवी में आप प्याज को बारीक काट लें और उसके बाद इसे फ्राई कर दें। यहाँ पे प्याज को मैंने ऑलमोस्ट एक मिनट फ्राई किया है। उसके बाद हम लोग स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से भी क्या होता है, बहुत ही जल्दी ये गलने लगता है, जो अनियन है बहुत जल्दी गलने लगता है।
नमक डाल के हम लोग इसे करीबन एक से दो मिनट और फ्राई कर लेंगे। अब हम लोग डाल देंगे इसमें बारीक कट किए हुए टमाटर। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे और दो मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर लिया है। यहाँ पे मैंने टमाटर को भी नहीं पीसा क्योंकि हम लोग इसे इसी तरीके से गला देंगे। टमाटर को बिल्कुल आपको उसके चंक्स भी नहीं मिलेंगे। टमाटर डालने के बाद हम लोग टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे प्याज के साथ। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे बारीक कट के हुई हरी मिर्च। है यहाँ पे डालें आप इस स्टेज में हरी मिर्च को। एक तो कलर बहुत अच्छा आता है और उसके बाद इसका टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे आप हरी मिर्च अपने अकॉर्डिंग डालें, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आपको ज़्यादा तीखी पसंद है तो फिर आराम से आप पाँच छः डाल सकते हैं इसमें बारीक कट करके। बट आपको कम तीखी पसंद है तो फिर आप उस अकॉर्डिंग डालिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया और सबको डालकर हम लोग अच्छे से कम से कम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। यहाँ पे हमारा जो मसाला है वो भून के ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब हम लोग दही लेंगे। यहाँ पे मैंने तीन से चार टेबलस्पून दही लिया है। उसमें एक टेबलस्पून हम लोग हल्दी पाउडर डालेंगे। एक बड़ी टेबलस्पून हम लोग काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर डालकर अच्छे तरीके से दही के साथ मिक्स कर देंगे। यहाँ पे ध्यान रखिए कि आपकी जो दही है वो ज़्यादा खट्टी नहीं हो, क्योंकि हमने टमाटर भी खट्टापन के लिए डाला है। तो दही अगर आपकी खट्टी होगी तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपकी दही ज़्यादा खट्टी है तो फिर आप टमाटर की क्वांटिटी कम कर दीजिए या टमाटर को हटा दीजिए। तो यहाँ पे दही के मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम लोग इस मिक्सचर को भी मिक्स कर लेंगे और उसके बाद दही जो हमने अच्छे से फेंटा है ना, वो डाल देंगे। दही डालते समय आप ध्यान रहे कि फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें और उसके बाद दही डालने के तुरंत बाद अपने हाथों की एक्सरसाइज करें। इसमें मतलब कि कंटिन्यू आप इसे एक से दो मिनट तक मिलाते रहें, नहीं तो आपकी दही फट सकती है। हल्का पानी डाल देंगे इसमें, जिस कटोरी में हमने दही को फेंटा था। देन उसके बाद इसे हम लोग कंटिन्यू फेंटते रहेंगे। एक से दो मिनट ज़्यादा नहीं फेंटना है, क्योंकि हमने मसाला इसमें साथ में ऐड किया है तो फटने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सब मसालों ने, दही ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और हमारी जो ग्रेवी है वो ऑलमोस्ट पक चुकी है। बस इसे एक से दो मिनट और पकाना है, ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है तो हम लोग इसे भून लेंगे। जब आपका जो मसाला है वो तेल छोड़ना स्टार्ट होने लगे, इट मीन्स आपकी जो ग्रेवी है वो रेडी होने लगी है। यहाँ पे देखिए, जो हमने गट्टे वाले पानी उबाले थे ना, उस गट्टे के पानी को हम लोग इसमें डाल देंगे। जितना भी पानी था वो यहाँ पे मेरा दो कटोरी पानी बचा हुआ था, वो डाल देंगे। आप उसको फेंके नहीं, उसको इस ग्रेवी में डाल दें, टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और आपके जो वो पानी है वो भी बच जाएँगे। पानी डालकर अच्छे से मिला लेंगे और कम से कम तीन से चार मिनट के लिए हम लोग ग्रेवी को अच्छे से पका लेंगे। ग्रेवी का फ्लेवर वैसे बहुत ही अच्छा हो जाता है।
तो यहाँ पे मेरा तीन से चार मिनट हो चुका है। अब हम लोग जो गट्टे फ्राई किए थे ना, जो बनाए थे, वो इसमें डाल देंगे। गट्टे को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम लोग ग्रेवी के साथ। जब मिक्स हो जाए उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको गरम मसाला घर होममेड चाहिए, इसकी भी recipe मेरे चैनल पे है, आप वहाँ से देख सकते हैं, वरना मैं आई बटन में ऊपर लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। क्योंकि घर के जो गरम मसाले होते हैं ना, उसके जो फ्लेवर होते हैं, जो स्मेल होता है, वो बहुत ही अच्छा आता है। इसे डालकर हम लोग अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद ढक कर कम से कम मीडियम टू लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए हम लोग पका लेंगे। यहाँ पे हमारा दस मिनट हो चुका है और ये देखिए इतना अच्छा स्मेल आ रहा है, मैं आपको बता नहीं सकती। बहुत ही अच्छा टेस्ट स्मेल, आप एक बार इस तरीके से तो ज़रूर बना के देखिएगा। और यहाँ पे मैं आपको गट्टे देखती हूँ, बिल्कुल ये टूटे नहीं है, जैसे मैंने कट किए थे बिल्कुल वैसे ही हैं, बट खाने में बहुत ही सॉफ्ट बने रहेंगे। और ये लग रहा है ना बिल्कुल किसी पनीर चिकन से कम नहीं, और खाने में बिल्कुल वैसे ही लगते हैं। तो अब हम लोग गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे किसी भी रोटी, आप चाहे तो तंदूरी रोटी के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। इसे एक अलग प्लेट में निकालते हैं। मैं यहाँ पे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट है, देखिए बिल्कुल आपको प्रेस करने की ज़रूरत ही नहीं है, इतनी ये सॉफ्ट है। अब हम लोग इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और ये हमारी रेडी हो चुकी है गट्टे की sabji. आप इसे किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय करें। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करिए अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। पहले हम लोग कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और उसके बाद सोया चाप को फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने सोया चाप को कट कर लिया है और उसके बाद इसे एकदम गरम तेल में हम लोग फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे जो तेल है वो हाई हीट पे रखें और उसके बाद फ्राई करें और इसे हमें गोल्डन ब्राउन या रेड होने तक या फिर आप ये कह लो क्रिस्पी होने तक हमें इसे फ्राई करना है। आप इसे बीच-बीच में करछी की मदद से पलटते रहें। इस तरीके से क्या होगा कि ये सभी तरफ से अच्छे तरीके से क्रिस्पी और अंदर से पक जाएगी। यहाँ पे हमारा जो चाप है वो बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। टोटल चाप को फ्राई होने में कम से कम तीन से चार मिनट लग जाते हैं अच्छे से फ्राई होने में। अब हम इसका मैरिनेशन बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, उसमें जितने भी चाप हमने फ्राई किए थे उसको डाल देंगे। देन उसके बाद यहाँ पे मैंने दही डाल दिया है। मैरिनेशन अच्छे से करना है। दही डालने के बाद हम लोग डालेंगे इसमें एक बड़ी टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, देन उसके बाद एक टेबल स्पून धनिया powder, one by four table spoon हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट और सब मसाले को डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और कम से कम आधे घंटे के लिए हम इसे मैरिनेट करने के लिए फ्रिज में रख देंगे। आप इस तरीके से बनाइए सोया चाप, आपकी सोया चाप इतनी टेस्टी बनेगी ना कि लोग बाहर का खाना भूल जाएंगे। मैरिनेट करने के लिए मैंने यहाँ पे अच्छे से सबको मिला लिया। मसालों को अच्छे से मिलाना बहुत ही ज़रूरी है और आपकी जो दही है ना वो ज़्यादा खट्टी भी नहीं होनी चाहिए। तो अब हम इसे फ्रिज में रख देते हैं, तब तक हम अपनी ग्रेवी बना लेते हैं। मैंने वही तेल यूज़ किया है, थोड़ा सा कम कर लिया है और उसी तेल को गर्म करके इसमें हम लोग एक टेबलस्पून जीरा, दो सूखी लाल मिर्च और दो से तीन तेज़ पत्ता डाल देंगे। सबको अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद अब हम लोग इसमें डालेंगे रफली कट किया हुआ अनियन प्याज। यहाँ पे मैंने प्याज को मतलब बारीक से थोड़ा बड़ा कट किया है। जितना बारीक कट करेंगे प्याज को ना ग्रेवी में, उतना वो जल्दी घुलेगी, पकेगी प्याज और उतना अच्छा कंसिस्टेंसी आएगा ग्रेवी का। तो जितना आप पतला काटें या बारीक कट करें, यहाँ पे मैंने बारीक कट किया है। तो प्याज को जल्दी गलाने के लिए दो पॉइंट आप याद रखिए। सबसे पहले तो प्याज को जितना पतला या जितना बारीक कट कर सके, और दूसरा ये कि जब आप प्याज डालें उसके कम से कम 20 से 30 सेकंड के बाद आप इसमें नमक डाल दें। बहुत ही जल्दी जो अनियन है ना वो गल जाती है, पक जाती है। तो यहाँ पे मैंने ढक कर छोड़ दिया है क्योंकि हमने नमक डाला है, थोड़ा सा पानी छोड़ेगी। उसके बाद ये देखिए एक मिनट के बाद मैंने एक मिनट के लिए छोड़ दिया था मीडियम फ्लेम पे। प्याज जो है वो हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन। अब हम लोग इसमें अपने सभी मसालों को डालेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक बड़ी टेबलस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको थोड़ी तीखी पसंद है तो आप इसमें नॉर्मल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, हाफ टेबल स्पून। देन उसके बाद एक टेबल स्पून गोलकी पाउडर यानी ब्लैक पेपर पाउडर, एक टेबल स्पून जीरा पाउडर डाल को सभी मसालों को हम लोग अनियन अपने प्याज के साथ कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि मसाला जितने अच्छे से फ्राई होगा ना उतना ही इसका टेस्ट इन्हेंस होगा, उतना ही सब्जी में टेस्ट आ जाएगा।
इसीलिए
हमेशा सब्जी बनाएं इस टाइप की तो मसाले को अच्छे से जितना अच्छे हो सके उतना अच्छे से भुनिए। फिर मैंने इसमें डाला एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब मसाला थोड़ा क्वांटिटी कम रखें क्योंकि हमने मैरिनेशन में भी मसाला यूज़ किया है, तो इसीलिए यहाँ पे अगर हम मैरिनेशन में नहीं यूज़ करते तो डेढ़ टेबल स्पून डालते, यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून डाला है। फिर हम इसमें डालेंगे एक टमाटर। टमाटर ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमने दही भी यूज़ किया है, तो दही और टमाटर से दोनों से खट्टा टेस्ट आता है, इसलिए ज़्यादा टमाटर यूज़ नहीं करेंगे। फिर यहाँ पे मैंने डाला है बड़ी टेबल स्पून चिकन मसाला।
एक
जी हाँ, ये नॉनवेज नहीं होती है बट ये नॉनवेज जैसा टेस्ट ज़रूर देगी, तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें, किसी भी कंपनी का आप यूज़ कर सकते हैं, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसे। इसे डालकर सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब अगर आपका मसाला चिपकने लगे तो आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे मिलाते रहें कम से कम चार से पाँच मिनट तक। इस तरीके से आपका जो मसाला है ना वो तेल छोड़ना स्टार्ट हो जाएगा। इट मीन्स आपका मसाला अच्छे से भुन चुका है और आपकी ग्रेवी के लिए मसाला रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। अभी हल्का और मसाला भूनने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है ताकि जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो मेंटेन हो सके। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि प्याज, टमाटर सब कुछ अच्छे से गल चुका है और ये हमारा ग्रेवी के लिए रेडी हो चुका है। ढक के एक मिनट के लिए मैंने इसे छोड़ दिया था और ये देखिए तेल पूरे अच्छे से मसालों ने छोड़ दिया है। यहाँ वापस से ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देन उसके बाद अब हम लोग इसमें सोया चाप डाल देंगे जो हमने मैरिनेट किया हुआ था। और इसमें जो ग्रेवी है ना, जो साइड साइड बचा हुआ है, उसमें हल्का पानी डालेंगे या फिर थोड़ा दही भी आप डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे और जितना भी कटोरे में बचा हुआ है बाउल में, उसको थोड़ा पानी मिलाकर हम लोग अच्छे से मिला लेंगे और इसमें डाल देंगे कढ़ाई में।
जो
उसके बाद मसालों के साथ, ग्रेवी के साथ हम लोग सोया चाप को अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी मतलब हाफ कप पानी यूज़ किया है इसे बस अच्छे से बाइंड करने के लिए। यहाँ पे मैं तो आपको दो तरीके से बताती हूँ, आप खा सकते हैं। ये तो जो अभी बना रहे हैं इसको तीन से चार मिनट और फ्राई करेंगे। मैंने इसे एक मिनट के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद ये ग्रेवी मतलब थिक कंसिस्टेंसी वाली इस तरीके से आप जो देख रहे हैं ना, वैसी रेडी हो जाएगी और आप ऐसे भी खा सकते हैं। बट आपको ग्रेवी वाली खानी है तो इसमें आप दो कप और पानी डाल दें। देन उसके बाद क्योंकि हमारा सोया चाप वगैरह ऑलरेडी फ्राई है तो इसे हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची ऊपर से डाल दी है, देखने में अच्छे लगे और इसे मैंने ढक दिया है। ढक कर ज़्यादा नहीं, तीन से चार मिनट तक बस ग्रेवी अच्छे से चाप में मिल जाए उतना पकाना है हमें। और ये देखिए ग्रेवी के अंदर तक जो चाप, सॉरी चाप के अंदर तक ग्रेवी हमारा जा चुका है और ये हमारा चाप रेडी हो चुका है। अब आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, नान, बटर नान, लच्छा पराठा, सब कुछ के साथ। उसकी भी रेसिपी आने वाली है, तो आप और भी वीडियो के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कर कर।
तो।
सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चना दाल लेंगे। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने चार से पाँच घंटे के लिए चना दाल को फूलने के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद मैंने अच्छे से धोकर इसका सारे पानी को मैंने स्ट्रेन कर लिया, यानी कि छन्नी से छान लिया है। देन उसके बाद हम लोग एक मिक्सर जार लेंगे। उसके बाद सारे चने दाल को हम लोग इसमें डाल देंगे और इसमें बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं करेंगे। पहले आप ऐसे ही इसे ग्राइंड कर लीजिए। अगर आपको पानी की दरकार पड़ती है तो हाफ कप पानी डालें, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। हमें यहाँ पे चना दाल को बिल्कुल थिक रखना है। देखिए मैंने हाफ कप से भी थोड़ा कम पानी यूज़ करके ग्राइंड किया है। अगर आपके चना दाल ऐसे ग्राइंड नहीं हो रहे तो आप हाफ कप पानी यूज़ कीजिए, पहले दो चम्मच फिर दो चम्मच, उसके बाद ग्राइंड कीजिए। इससे क्या होगा कि पानी भी ज़्यादा यूज़ नहीं होगा और हमारा जो दाल है वो अच्छे से ग्राइंड हो जाए हो जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए दाल अच्छे से पिस चुकी है और ये ज़्यादा लिक्विड ही नहीं, ज़्यादा क्या बिल्कुल भी नहीं है। मैंने इसमें हाफ कप से भी थोड़ा कम पानी डाला है, इसी वजह से मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया इसे।
देन उसके बाद हम लोग इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। देन उसके बाद one by four table spoon लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। अगर आप ज़्यादा तीखी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून कलौंजी, ये ज़रूर डालिएगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। देन उसके बाद एक टेबल स्पून अजवाइन को थोड़ा क्रश करके, अजवाइन से डाइजेशन में बहुत अच्छी हेल्प होती है। देन उसके बाद हम लोग इसमें बारीक कट के हुए अपनी अनियन डाल देंगे। देन उसके बाद बारीक कट के हुए हरी मिर्ची और बारीक कट के हुए धनिया की पत्ती। आप इसमें हरी मिर्ची अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, यानी कि अगर आपको ज़्यादा तीखी पसंद है तो ज़्यादा और कम तीखी पसंद है तो कम, तो उस अकॉर्डिंग आप, आप चेंज कर सकते हैं। सबको मिलाने के बाद हम लोग लास्ट में चुटकी भर हम लोग इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे, उसके बाद वापस से मिक्स कर लेंगे। याद रखें बेकिंग पाउडर जो है बिल्कुल सब मिक्स होने के बाद लास्ट में डालें। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोग हाथों की हेल्प से इतनी छोटी सी इसकी पोर्शन लेंगे। देन उसके बाद इसे ऑयल में फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर लिया था हाई हीट पे। उसके बाद हम लोग इसको छोटा छोटा पोर्शन करके डाल देंगे। बिल्कुल छोटा छोटा ही यूज़ कीजिएगा, मतलब लीजिएगा, कि हमने बेकिंग पाउडर भी डाला है तो इससे थोड़ा फूलता है और इसे देखने छोटे छोटे जो होंगे ना पकौड़े देखने में भी अच्छे लगेंगे।
क्योंकि
तो यहाँ पे मैंने सरसों तेल का यूज़ किया है। आप सरसों तेल में ही फ्राई करें अगर आपके पास अवेलेबल है तो, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। कोई भी अगर पकौड़े आप तल रहे हैं तो उसे सरसों तेल में आप फ्राई करके खाएँ, बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है, प्लस हेल्दी भी है क्योंकि रिफाइंड ऑयल तो वैसे भी अनहेल्दी में आता है। तो अब मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे सभी पकौड़ों को अच्छे से फ्राई कर लिया। मीडियम फ्लेम पे इसलिए क्योंकि अंदर बाहर दोनों तरफ से अच्छे से पकने चाहिए। तो यहाँ पे मेरा पकौड़ा रेडी हो चुका है। अब मैंने इसे एक अलग प्लेट में निकाल लिया है। इसी तरीके से सभी पकौड़े को हम लोग तल लेंगे। पकौड़े के बाद अब हम लोग इसकी ग्रेवी लगा लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक पतीला चढ़ाया है। देन उसके बाद इसमें हम लोग तेल गरम कर लेंगे। यहाँ पे मैंने वही तेल यूज़ किया है जो मैंने पकौड़े के लिए यूज़ किया था। तो मैंने पकौड़े तलने के बाद सेम तेल में मैंने ग्रेवी भी बना ली है, तो आपके इससे वेस्टेज कम होंगे। देन उसके बाद मैंने इसमें एक टेबल स्पून जीरा, दो से तीन तेज पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च, जब तेल गर्म हो जाए उसके बाद डालकर अच्छे से तड़का लेंगे। जब ये तीनों हल्का तड़कने लगे देन उसके बाद हम लोग इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो उसमें मैंने लिया है तीन से चार लौंग, दो छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, सॉरी एक बड़ी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े और हल्का इसके भी तड़का लेंगे। देन उसके बाद हम लोग इसमें पतले स्लाइस में कट किया हुआ अनियन यानी कि प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पे याद रखें, चाहे तो आप बारीक कट करके भी डाल सकते हैं और चाहे तो पतले स्लाइस में भी कट करके डाल सकते हैं। पीस के बिल्कुल भी ना डालें क्योंकि जो मज़ा सब्जी में ये पतले स्लाइस या बारीक कट करके स्लाइस फ्राई करके खाने में ना, वो मज़ा आपको वो पीस के खाने में नहीं है। तो आप इसे कट करके ले, चाहे वो पतले स्लाइस में लंबे लंबे कट करें या फिर आप इसे बारीक भी कट कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। आप प्याज डालने के बाद इसे एक मिनट फ्राई करने के बाद मतलब भूनने के बाद आप इसमें नमक डाल दें स्वाद अनुसार। उसके बाद आप इसे चलाएँ और ढक दें। तो क्या होगा, प्याज जो इसकी जो पानी छोड़ेगी उससे ये पक जाएगा और बहुत ही जल्दी पक जाता है। तो ये हुआ दूसरा टिप अनियन को जल्दी पकाने का। तो यहाँ पे देखिए मैंने ढक दिया था, इसके पानी से मैंने बीच में एक दो बार मिला लिया इसे। इसी के पानी से ये अच्छे से भुन चुका है, आप देख रहे हैं बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। अब हम लोग इसे अच्छे से चला लेंगे और थोड़ा करछी की यानी कि चम्मच की मदद से इस तरीके से कर लेंगे ताकि इससे अनियन जो है वो अच्छे तरीके से घुल जाएँगे।
जो
तो इसके बाद अब हम लोग सभी मसालों को डाल देंगे। उसके लिए सबसे पहले एक टेबल स्पून हल्दी powder, one by four tablespoon लाल मिर्ची पाउडर, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है या मीडियम तीखा खाते हैं। फिर एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून भुनी हुई जीरा पाउडर और यहाँ पे मैंने यूज़ किया है एक टेबल स्पून चिकन मसाला।
एक
ये कोई नॉनवेज नहीं होता है, आप ये मसाला एक तरीके का आप इसे यूज़ करें, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे डालकर मसालों को अनियन के साथ अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे कोई भी मैं टमाटर वगैरह यूज़ नहीं कर रही हूँ, उसके जगह एक चीज़ यूज़ करेंगे जिससे आपको लगेगा ही नहीं कि आपने सब्जी में, इस सब्जी में टमाटर यूज़ नहीं किया है। इसके बाद हम लोग मसालों को अच्छे से भूनने के बाद हम लोग डाल देंगे एक बड़ी टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे भी डालकर कम से कम तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। मसालों की भुनाई करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि हमारे जो सब्जियों में टेस्ट आता है ना वो मसालों के भुनने के वजह से ही आता है। अगर आपका मसाला चिपकने लगे, आप हल्का हल्का पानी डालकर उसके बाद फिर इसे दो से तीन मिनट अच्छे से भून लीजिए।
अगर
यहाँ पे मैंने पानी डाला, दो फ़ायदा हमारे जो मसाले थे वो हल्का चिपक रहे थे और इसका जो टेम्परेचर था वो मुझे कम करना था तो वो भी कम हो गया।
और
तो और उसके बाद मैंने यहाँ पे गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया। उसके बाद मैंने इसमें एक बड़ी टेबलस्पून दही डाला है और दही डाल को कंटिन्यू आपको एक से दो मिनट के जो हाथ है वो बिना रुके हुए चलने चाहिए, कम से कम दो मिनट तक कंटिन्यू, नहीं तो दही फट सकती है।
आप।
मैंने दो मिनट कंटिन्यू चलाकर इसे ढक दिया है और अब देखिए ये कितने अच्छे से तेल छोड़ना स्टार्ट हो चुका है। मसालों ने अपना तेल छोड़ चुका है। दही भी डालने से क्या होता है, इसका कलर, सब्जियों का कलर बहुत अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पे हमने टमाटर नहीं डाला, लेकिन आपको उसकी कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होने वाली है। तो अच्छे से मैंने सबको चला लिया है वापस से और ये हमारा देखिए ग्रेवी के लिए रेडी हो चुका है। आप देख रहे हैं ना, प्याज बिल्कुल गल चुका है, लग ही नहीं रहा है कि इसमें मैंने बड़े साइज़ में प्याज भी कट करके डाले था कि हमने इसे इतना गला लिया है। अब मैंने इसमें गर्म पानी डाल दिया है एक गिलास। अगर आपको कभी सब्जियों को जल्दी पकाना है तो बस आप गर्म पानी डाल दीजिए, आपकी सब्जी जो ग्रेवी है ना वो बहुत ही जल्दी रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारी ग्रेवी ऑलरेडी रेडी थी, हमने गर्म पानी डाल दिया। अब बस इसे तीन से चार मिनट ढककर उबाल आने देंगे और उसके बाद हमने जो पकौड़े बनाए थे वो डाल देंगे।
तो यहाँ पे मैंने ढक के तीन से चार मिनट ग्रेवी को अच्छे से बना लिया देखिए कितनी अच्छी लग रही है अभी। और इसके बाद अब हम लोग इसमें अपने जो भी जितने भी पकौड़े फ्राई किए थे वो डाल देंगे। आप इस पकौड़े को ऐसे भी चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ, लाल चटनी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है, बिलीव मी, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने यहाँ पे सभी पकौड़े को डाल दिया है। देन उसके बाद अच्छे से इसे मिला लेंगे और इसके साथ ज़्यादा हमें ग्रेवी के साथ नहीं पकाना है, बस तीन से चार मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पे, और उसके बाद हमारा ये सब्ज़ी रेडी हो जाएगा। अब लास्ट में हम लोग इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे, जिससे फ्लेवर तो दुगना हो जाता है और सबकी जान है। तो इसमें डालकर एक बार मिला लेंगे और हमारी ये चने दाल की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। सबसे पहले कढ़ाई में सरसों तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम यहाँ पे छोटे साइज़ के आलू लेंगे इस तरीके से बिल्कुल। और ये आलू बॉयल्ड आलू है, मैंने 98 परसेंट तक इसे पकाया है, उससे ज़्यादा आपको नहीं पकाना है क्योंकि हमें इसमें यहाँ पे फोक की हेल्प से छेद भी करना है। तो अगर आप पूरा बॉईल कर देते हैं तो इससे क्या होगा कि आलू जो है वो टूट टूट जाएगा। तो यहाँ पे मैंने सभी आलू में इसी तरीके से छेद करके ऑलरेडी रखा हुआ था और उसके बाद हम लोग इसे फ्राई कर लेंगे। छेद इसलिए करना है कि आलू जो है वो अंदर तक फ्राई हो जाए और जब हम ग्रेवी में डालें तो आलू जो है वो अंदर तक अपने ग्रेवी को अच्छे तरीके से पी ले, इसीलिए यहाँ पे छेद करना बहुत ही ज़रूरी है। आलू को डालते समय जो हमारा ऑयल था, तेल था, वो बहुत ही गर्म था। उसके बाद मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया क्योंकि आलू अंदर तक फ्राई होनी चाहिए इसी वजह से, और हमें ब्राउन होने तक आलू को फ्राई करना है। मैंने ऊपर से थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर दिया था, वहाँ पे ये वीडियो कट गई थी, तो आप थोड़ा सा ऊपर से नमक को स्प्रिंकल करके इसे फ्राई कर लें। यहाँ पे हमारा आलू जो है वो अच्छे से भुन चुका है, बाहर जो है वो अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम लोग इसे निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में एंड वापस इसी तेल में हम लोग ग्रेवी बना लेंगे। तो तेल को यहाँ पे वापस से अच्छे से गर्म कर लिया है। एक टेबल स्पून मैंने इसमें शाही जीरा, दो से तीन तेज पत्ता और दो से तीन सूखी हुई लाल मिर्ची, इसको डालकर हल्का तड़कने देंगे। जब ये तड़क जाए उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे बारीक कट के हुए प्याज। तो यहाँ पे मैंने इसे डालकर इसे हम अच्छे से भून लेंगे क्योंकि हमें इसी की ग्रेवी बनानी है, हम कोई भी टमाटर प्याज का पेस्ट वगैरह नहीं डाल रहे हैं। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने प्याज को जो है वो बारीक कट किया है। बारीक कट करने से क्या होता है, प्याज बहुत ही जल्दी घुल जाती है और बिल्कुल ग्रेवी की अच्छी कंसिस्टेंसी हो जाती है। तो यहाँ पे प्याज को मैंने जल्दी पकाने के लिए स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। नमक डालने से क्या होता है कि आप स्टार्टिंग में नमक डालिएगा ना तो बहुत ही जल्दी प्याज होता है वो गलना स्टार्ट हो जाता है। नमक डालकर प्याज को एक से दो मिनट के लिए मैंने यहाँ पे भून लिया है। इससे प्याज गल बहुत ही जल्दी गल जाता है। आप ये ट्रिक ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा।
फिर यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारा जो प्याज है वो पक चुका है। अब हम लोग इसमें सभी मसाले डालेंगे। यहाँ पे कोई भी टमाटर वगैरह यूज़ नहीं कर रहे, उसके जगह कुछ और यूज़ करेंगे, आप आगे की वीडियो में देखिएगा। लेकिन टेस्ट बिल्कुल सेम आएगा, कोई भी चेंजेस नहीं आएगा जो आप टमाटर वाले सब्ज़ी खाते थे और बिना टमाटर वाले खाते हैं। तो यहाँ पे मसाले में सबसे पहले मैंने एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और एक टेबल स्पून भुनी हुई जीरा पाउडर। फिर लास्ट में हम लोग डालेंगे एक टेबल स्पून गोलकी पाउडर और उसके बाद इसे प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। मसाले को जितना भूनिएगा ना प्याज के साथ उतना ही इसका फ्लेवर इन्हेंस होता है। आप मीडियम टू लो फ्लेम पे करके भूनिए, नहीं तो क्या होगा हाई फ्लेम पे आपके मसाले जल सकते हैं। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट मैंने मसालों को अच्छे से भून लिया है। अब हम लोग गैस को एकदम लो कर देंगे या फिर आप ऑफ़ कर दीजिए, आपका कढ़ाई ज़्यादा गर्म है तो। उसके बाद हम लोग इसमें कम से कम चार से पाँच टेबल स्पून दही डाल देंगे। ध्यान रहे आपकी दही जो है वो ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, बासी दही नहीं होनी चाहिए। आप कोशिश करें कि इसमें ताज़ा दही डालें, उससे टेस्ट फ्लेवर सब कुछ बहुत अच्छा आता है। टमाटर नहीं डाल रहे इसीलिए हम लोग यहाँ पे दही का यूज़ कर रहे हैं। अगर आप टमाटर डालना चाहें तो फिर दही को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे दही को डालकर आप अपने हाथ को रोके नहीं, बस करछी की मदद से कंटिन्यू एक मिनट तक घुमाते जाए, नहीं तो क्या होगा दही जो है वो फट सकती है। यहाँ पे मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया था। दही डालने के बाद हल्का एक बार घुमाया, उसके बाद गैस को ऑन कर दिया। फिर उसके बाद कंटिन्यू एक मिनट तक हम लोग अच्छे से चला लेंगे करछी की हेल्प से और थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे। पानी इसलिए कि जो हमारा हीट है उसको बैलेंस करने के लिए मैंने बोला कि अगर ज़्यादा हीट रहेगी तो दही फट सकती है, तो हल्का हल्का आप इसे पानी डालकर अच्छे तरीके से मिला लें। फिर उसके बाद मैंने इसमें डाला है दो हरी मिर्ची साबुत। ये बस मैंने प्रेजेंटेशन के लिए डाला है क्योंकि इसके बाद अगर आप लास्ट में देखिएगा ना तो ऊपर से प्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छा होता है हरी मिर्ची का। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपका मन करे तो डालें वरना आप स्किप कर सकते हैं। फिर अब मैंने इसमें एक टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड किया है और ऐड करके कम से कम इसे 20 से 30 सेकंड अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और लास्ट में ऐड करेंगे हम लोग यहाँ पे फ्राई की हुई आलू। ऑलरेडी हमारा जो ग्रेवी है वो मैंने यहाँ पे दो से तीन मिनट दही के साथ पका लिया था। उसके बाद यहाँ पे मैंने आलू ऐड कर दिया। आलू ऐड करने के बाद आप इसमें हाफ ग्लास और पानी ऐड कर दीजिए। यहाँ पे आप ग्रेवी अपने कंसिस्टेंसी के अनुसार कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ग्रेवी वाली पसंद है तो आप यहाँ पे एक्स्ट्रा पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने हाफ ग्लास ऐड किया है। अगर आपको कम एकदम ड्राई ग्रेवी वाली पसंद है तो आप इसी तरह बस हाफ ग्लास पानी ऐड करें। आलू पानी ऐड करके उसके बाद हम लोग ढक कर इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। और 10 मिनट के बाद ये देखिए हमारी जो आलू दम है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है।
यहाँ पे लास्ट में हम लोग धनिया की पत्ती डालेंगे और इसे एक बार फिर से मिला लेंगे। आप चाहे तो एक से दो मिनट और बढ़ा सकते हैं अगर आपको ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी और चाहिए तो। तो यहाँ पे देखिए मेरी परफेक्ट कंसिस्टेंसी हो चुकी है। अब हम लोग यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर देंगे, एक अलग बाउल में निकालेंगे। आप इसे रोटी, चावल किसी भी चीज़ के साथ, ये नान वगैरह सबके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.